बॉलिवुड की हसीन अदाकारा कियारा अडवानी आज यानी क 30 जुलाई को 33 साल की हो गई है आज उनके जन्म दिन पर उनसे जुड़ी वो बाते हम आप तक पहुचाएंगे जिनसे नभे प्रतिशत लोग शायद आज भी अंजान होंगे जैसे अशोक कुमार से उनका करीबी रिष्टा और उनका असली नाम क्या है साल 2014 में फिल्मों फगली से बॉलिवुड डेब्यू करने वाली कियारा का दिगज एक्टर अशोक कुमार से करीबी रिष्टा है इसके साथ ही बता दे कियारा अड़वाने का असली नाम कुछ और है क्या आप जांते हैं अक्रिस का असली नाम क्या है बॉलिवुड में कई ऐसे सलब्स हैं जो आपस में रिष्टिदार हैं इनके बारे में लोग जानते भी हैं लेकिन बॉलिवुड इंडस्ट्री में एक दिगज अक्टर और अक्ट्रिस हैं जिनका तालूक आपस में बहुत क्लोज रहा है। लेकिन कभी किसी के सामने इनका जिक्र खुल कर नहीं हुआ। वो है बॉलिवुड डीवा क्यारा अदवानी और अशोक कुमार। क्यारा आज अपना स्पैशल डे सेलिब्रेट कर रही है, आज अपना 33 वाज जन्म दिन मना रही है। चारो और से क्यारा को विशिस मिल रहे हैं, सेलेब से लेकर फैंस तक उन्हें विश कर रहे हैं। जैसा कि हमने बताया, आज हम उनके जन्म दिन पर उनसे जुड़ी वो बाते आप तक पहुचाएंगे जिनसे 90 प्रतिशत लोग शायद आज भी अंजान होंगे, तो आज हम बात करेंगे क्यारा अदवानी और अशोक कुमार की। क्यारा का दिगज एक्टर अशोक कुमार से करीब रिष्टा है। इंडिस्ट्री के सदा बाहर एक्टर रहे, अशोक कुमार एक्टरस क्यारा अदवानी के सौतेले पर नाना लगते हैं। दरसल क्यारा की जो मा है, जैनेविव जाफरी, उनकी सौतेली मा थी भारती गांगुली, वो अशोक कुमार की बेटी थी। ऐसे में अशोक कुमार क्यारा अदवानी के पर नाना लगते हैं। अब बात क्यारा के असली नाम की, तो क्यारा का असली नाम आलिया था। एक इंटरव्यू में उन्होंने इस बारे में खुद खुलासा भी किया था। उन्होंने बताया था कि उनका असली नाम आलिया आडवानी है हाला कि सल्मान खान के सलाह पर उन्होंने अपने नाम में बदलाव कर लिया था दरसल आलिया नाम से पहले से आलिया भट इंडिस्ट्री में मौजूद थी ऐसे में कियारा ने अपने नाम में बदलाव कर लिया था इसके साथ ही कियारा से जुड़ी एक और अनोखी बात बताते हैं कियारा ने रेडियो सिटी को दी इंटर्व्यू में बात करते हुए बताया था कि एक्ट्रस बनने से पहले वो अपनी मा के साथ प्री स्कूल में काम किया करती थी कियारा स्कूल में बागी टीचर्स की तरह ही छोटे बच्चों के साथ खेलती थी पोइम्स पढ़ना और लिखना जिखाती थी इतना ही नहीं जरूरत पढ़ने पर कियारा बच्चों के डाइपर्स तक बदलती थी साल 2014 में उन्होंने फिल्म फगली से अपने एक्टिंग करियर की शिरुवात की आज वो अपने करियर में लगभग एक 30 फिल्मे कर चुकी है दे फाइनेशल एक्सप्रेस की रपोर्ट की मताबेकर कियारा की टोटल नेक्ट वर्थ 40 करोड रुप्य है उनकी कमाई का जरिया फिल्मों के साथ ही ब्रांड अंडॉर्स्मेंट भी है कियारा एक फिल्म के लिए करीब 3-4 करोड रुप्य फिस चार्ज करती है कियारा को महंगी गाड़ेों का बहुत शौक है उनके पास 80 लाग की कीमत वाली BMW है इसके साथ ही BMW 530 भी है और एक Mercedes-Benz भी है जिसकी कीमत 60 लाग रुप्य है इसके साथ ही कियारा का मुंबई में अपना एक फ्लैट है जिसके कीमत 15 करोड रुप्य बताई जाती है टीचर से एक्ट्रस बने कियारा आदवानी की स्टोरी आपको कैसी लगे हमें कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताया और आसी ही स्टोरीज के लिए जुड़े रही है न्यूर्डेट इन इंडिया उरिजिनल्स के साथ